Hello दोस्तो, Eternity of Pain का Week 3 आ चुका है, यह मैंने उसी दिन रिकॉर्ड कर लिया था, जैसे ही Week 3 आ था, उसी दिन रिकॉर्ड कर लिया था, बस वीडियो थोड़ा लेट अपलोड किया है, Objective क्या है, यहाँ पे हमें मारना है Defensive Tank से, और दूसरा मारना है X-Men से, X-Men वाला मुझे ल जल्दी से जल्दी बिशप को मारते हैं, बहुत असान था, बहुत जादा असान था, Eternity of Pain, as compared to week 2, week 2 में काफे जादे रिवाइव लगे, I think मैंने इसको शायद एक रिवाइव में complete किया, शायद मुझे, याद भी नहीं है, Actually, चलो देख लेते हैं, कोई नहीं, energy accuted है, मतलब कि हमें यहाँ पे इसके पास रहना पड़ेगा, तब ही हमको power मिलेगी, Meltdown लगा हुआ है, जिसमें कि हमें यहाँ पे जल्दी से जल्दी special छोड़ना होगा, क्योंकि अगर यह meltdown हम पे खतम होगा, तो हमें burst damage मिलेगा 200% और hurt locker लगा हुआ है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना होगा, अगर सेम हमने special use किये, तो हमें एक heavy जरूर फैक ना पड़ेगा 5 second में, और shock tether है, if either champion has not made contact, मनलब 6 second में अगर नहीं बनाया है, तो हमें shock लगेगा, और यहाँ पे अगर हम internet immune है, तो इसे stun immunity मिल जाएगी bishop को, तो यह notes लगे हुए है, उगे तो जल्दी से fight में चलते हैं, enter करते हैं, जल्दी सी जल्दी fight करते हैं, कुछ boost है जो मैंने यहाँ पर use किया है, lesser attack boost है, जैसे की champion boost है, यह health boost है, वो use किया है, मैंने stack में बहुत ज़्यादा थे, तो use कर लिए है, अब यहां पे हमें क्या करना है ज़्छी से जादा इसके पास रहना है ताकि हमारी प criticisms विजा से हम यहां पे जल्दी से प्रने करेंगे यहां पे इसे मार पहेंगे मैल्ट डाउन लगा हुआ है मुझे जल्दी से जल्दी यहां पे अपना special चोड़ ना होगा जल्दीस जल्दी असान था गासे यह बिशप को मारा है इतना मुश्किल नहीं जल्दीसे अपना स्पेशल चोड़ना पड़ेगा लेकिन इसमे अपना स्पेशल वन यहां पर छोड़ यह था अब हमें इंसरनेट मिलेगा तो हमें जादा सी जादा इसे दूर ही रहना होगा क्योंकि भाई इंसरनेट अगर लगा दिये जादा से जादा हम पे तो हम आसी मर जाएंगे फाल्तु में अब हमें इस पर लगा के रखा है यहां पर बस हमें इंसरनेट से बचना है पहले इसका जो स्टडी रिलीस अब बच गए हम उससे थोड़ा इंसरनेट डेमेज विला है हमें बट कोई नी सह लेंगे थोड़ा सा एंड मैंने इसको 67% पर पहुंचा दिया है यहां पर स्पेश लेकर छोड़ना पड़ेगा ताकि मैल्ट डाउन उस पर लगे हर्ट लॉकर भी लगा हुआ है यहां पर मैं कर रहा हूं इसका पॉवर बन ब्लॉक पे मारा तो पॉवर बन होगा पॉवर लॉक भी थोड़ी देर के लिए हो चुका है हमने यहां पर स्पेशल वन फैक्ट पड़ेगा फिर से क्योंकि होट लगा हुआ है तो हम यहां पर स्पेशल वन फैक्ट रहे हैं ओके तो चलो मारना शुरू करते हैं मीडियम मीडियम एंड यहां होगे अब पूरा कॉम्बो फैक्टे हैं मैल्ट डाउन का डैमेज भी इसे अरे शिट फिर इसने अपना स्प पत्राइब कर दो हैं हैं यहां फिर इन से भी आराम से मर जाएगा यह बट यह मुझे अपने प्रहन जाना पड़ेगा ताकि हम इसका पॉवर बर्न कर सकें जल्दी सी जल्दी से मार सकें पावर बर्न किया बहुत ही बढ़िया पॉवर लॉग भी लगा जुके हैं यहां पर स्पेशल टू यूज करना पड़ेगा मुझे ताकि इसको डामेज मैं पर स्टडी रिलीस की लिए मेरे को यहां पर इंसरेट लग रहे हैं मैं ठोड़ा सा टाइम वेष्ट करना पड़ेगा यहां पर स्टडी रिलीस चल रहा है तो हमें थोड़ा टाइम ह्यां करना पड़ेग ओक है इंसरेट ले मिल राया है तो मैं नहीं चाहता मुझे इंसरेट लेध ले ले and meltdown का damage भी इसे मलने वाला और यह fight शायद complete होने वाली है, बहुत ही जल्दी complete होगी, यह fight एक revive में complete होगी, चलो मेरे को यहाँ पे 2 points मिले है, eternity of pain के, मेरे total points हो चुके है 7, अब जो दूसरा objective है, x-men से मारना bishop को, वो मैं नहीं करने वाला, क्योंकि यार उसमें resources लग जाएंग eternity of pain में, and next week में देखते है, warlock आने वाला है, शहयद से उधर भी 2 points अगर ले लेते हैं, तो total 9 points हो जाएंगे, तो rewards मेरे हिसाब से, मेरे लिए पहली बार में बहुत अच्छे rewards है, 6 star के nexus मिल जाएगा, 10 वो मिल जाएंगे, यह मिल जाएंगे, बहुत बढ़िया है, कोई न लाइक जरूर करो चैनल पर नहीं हो, चैनल को सबस्क्राइब करो, मिलूगा जल्दी नहीं वीडियो में, तब तक ले, गुडबाई